पपु का एग्जाम चल रहा था मैडम बहुत सक्त थी इसलिए नकल मारने का कोई मोका नहीं दे रही थी पपु ने एक परची मैम को दी तो मैडम Pूरे पेपर के दोरान कुर्सी पर ही बैठी रही सबने खूप नकल मारी सब का पेपर बहुत अच्छा उआ पेपर खतम होने के बाद बच्चों ने पूछा तुने पर्ची में ऐसा क्या लिखा था पपू बोला मैंने पर्ची में लिखा था मैडम जी आपकी पेंटों पीछे से फटी हुई है अब पूपास हो गया